तो आज आपके बीच फिर मैं एक ऐसे कवी को लेकर आया हूं जो आपके मन को हसाएंगे गुद गुद आएंगे और आपको उन तमाम उचाईयों पर ले जाएंगे जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे एक ऐसा कवी जिसकी मूल रूप से भाषा हिंदी नहीं है बंग घर गया तो वहां दो-तीन लोग बैठे राम भजन कर रहें मैं निकला मैंने का भाषाब मैं देखा अब मिले अब मिले अब मिले जब 10 बज गए कोई लगा कोई इंजाम नहीं हुआ तो मैंने का भषिभजन नहीं 있다는 तो मैं ने कहां यह ख़kinों बंगाल मैं इसी तरह ब देखाते हैं नाम है जिसका शामल मजूमदार जोड़दार तालिया कर शामल मजूमदार करें मैं सबसे पहले चार पंक्तियां सुधी सुधाओं के सम्मान में पढ़ना चाहता हूं मार भाई सुनिएगा कि कही मस्जिद कहीं गिर्जा कहीं शिवाले मिलेंगे मजब के रंगों में रंगे मतवाले मिलेंगे पर दुखदर्द बांटने की वकालत जहां होती समझो वहीं साहित्य के रखवाले मिलेंगे आप सभी को स्यामल मजूमदार का प्यार भारा नमशकार तूटी फूटी हिंदी लेकर आपकी बीच आया हूँ जैसा मेरे कुमार भाई ने कहा मैं बंगाल का रहने वाला हूँ मुल लूप से और मैं अपने कविताएं आपके सम्मूग रखूंगा आजकर लखनओ में हूँ अपने कारेया लेकर कारण मैं लखनओ के तहजिव और नराकत के शैली में कुछ पंक्तिया निवदित करना चाहता हूँ सुनियागा कि सियासत में अंधी कमाई न होती तो चेहरे पे उनकी लुनाई न होती कि सियासत में अंधी कमाई न होती तो चेहरे पे उनकी लुनाई न होती अगर कुट्ता उनका गटर में न गिरता तो सीवर की जल्दी सफाई न होती कि सियासत में अंधी कमाई न होती तो चेहरे पे उनकी लुनाई न होती अगर कुट्ता उनका गटर में न गिरता तो सीवर की जल्दी सफाई न होती और एक सचाई से आपको रूबरू कराना चाहता हूं हलाकि मुझे सकुसल अपने घर तक भी जाना है कि ट्रैफिक पुलिसमाइन तो मर जाता भूखो जो नाके पे ड्यूटी लगाई न होती जो पडोसन के घर में कनेक्शन न होता कुमार मनोज ने कटिया फसाई न होती लेकिन मित्रों हसते हसाते को संजीदा बाद भी कहने की उस्तिती में हूं आज जो देश में इस्तिती है अभी आपने तमाम हैदराबाद के दिस्टांत आपके सम्मुक है निरवया का सम्मुक दिस्टांत है आपके बाद कुछ पंक्तिया निवदित करना चाहता हूं एक छोड़ी सी बिटिया लगबग साथ साल कुसी उम्र होगी मेरे सामने आए मैंने बिटिया से पूछा बिटिया तुम्हारी इतनी जल्दी सगाई क्यों हो गई वो मेरे तरफ अवाग इस्ति से देखने लगी तब है उसके पिता जी मेरे सामने आए मैंने यही प्रसुम से दोराया जो दर्थ जो व्यथा जो वेदना उस पिता के चेहरे से परिलक्षित हुई दो पंक्तिया निवेदित करना चाहता हूं कि जो गलियों में लुच्चे लफंगे न होते वो हैदराबाद के लोग जिन्होंने ये कांड किया जो गलियों में लुच्चे लफंगे न होते यो कच्चे उमर में सगाई न होते कौन नहीं चाहता बेटियों को पाले बेटियां जब चहकती हैं ये फूनों सी महकती हैं नहित इन में है दावानल ये अंतस से धगती हैं तो जो गलियों में लुच्चे लफंगे न होते यू कच्चे उमर में सगाई न होती और पसीने की कीमत जो दुनिया समस्ती पसीने की कीमत जो दुनिया समस्ती किसानों ने फासी लगाई न होती वहसी दरिंदे वहसी दरिंदे जो पाले न जाते निठारी की घटना भी आई नहोती निठारी की खटना भी आई नहोती निठाई गई आए एक और कविता से जो आप से जोनना चाहता हूं मुद्दा है भरस्टाचार हम लोग भरस्टाचार के बारे में बहुत कुछ कहते हैं लेकिन भरस्टाचार की जो प्रवित्ती है मनुस्य के अंदर उसको हम लोग लोग समाप नहीं कर पा रहे हैं और उसी के कारण यह सब इस प्रभित्स inconvenience का निरा करण जिस दिन हो जाएगा जिस तरह से की रामण का आपके अंदर के रामण को जिस दिन नया जाएगा उस दिन रामण देहन करने कि आवसकता नहीं है उसरसे भस्ताचारी कि प्रभित्य को अगर आप समाप्त कर देंगे देश में भर्ष्टाचारी समाप्त हो जागए यह मेरा अपना मानला है कि एक रात एक महा भर्ष्टाचारी की आलिशान कोठी पर यम्पुरी से यंदूत पधारे एक राट एक महा व्रिष्टाचारी की आलिशान कोठी पर यम्पुरी से यम्दूत पधारे व्रिष्टाचारी को नीन से जगाया बोले चलो मेरे प्यारे हम तुम्हारे लिए पर्मानेंट वारंट लाए हैं तुम्हारे लिए यम्पुरी का टिकट कटाए हैं हम तुम्हारा पर्मानेंट वारंट लाए हैं तुम्हारे लिए यम्पुरी का टिकट कटाए हैं अतह माया से मुखमोड अपनी नश्वर काया छोड़ अतह माया से मुखमोड अपनी नश्वर काया छोड़ वत्स अब त्य कदे कार कोठी और अपार पैसा वो देख हम लाएं हैं तेरे लिए यमपूरी की शान्दार सवारी भैस मेंदय हम पूरे की शांदार सवार या इतना सुनते ही भिफर गया बस्ताचारी बोला सुनो मौत के ब्यापारी अरे मुझे क्या लल्लू समझ रखा है भाई मैंने भी इंडियन इंस्टूट अब करफसम टेक्नलोजी से है प्यसडी की डिगरी हती आई अब मुझे पर आओ वारंट हो तो दिखाओ अब मुझे पर आओ वारंट हो तो दिखाओ अरे ब्लैंक चेक पर कितनी रकम लिख दूँ जरा यह तो बताओ फिर मेरे जगह फिर स्टे आओडर ले आना फिर स्टे आओडर ले आना मेरी जगह किसी इमानदार को पकड़ के ले जाना घबडाओ नहीं इस लोग का यह दस्तूर है पुराना सुनकर यम्दू चकराए सुनकर यम्दू चकराए बले यम्पुरी में भृष्टाचार वहां भी फैलाओ गया ना चार यदि काल चकर थम गया तो कुछ भी न बचेगा साकार वत्स तुझ में भोले पन की अधिकता है तभी तो तुझे पाप और पुन्य में अंतर नहीं दिखता है वत्स तुझ में भोले पन की अधिकता है तभी तो तुझे पाप और पुन्य में अंतर नहीं दिखता है वैसे भी एक प्रस्ण मेरे मन में बार बार उमर घुमर रहा है कि तुम जैसे चंद लोक यदि हम लोक में भी बस जाएंगे तो मरने के बाद सब भी जहने को है जयान